हाई एवरिवन अल्डी हाइट्स किटोन्स कर रहे थे हम लोग आज लास्ट लेक्चर होगा इस चैप्टर का कार्बॉक्षली के चिर्टों बचा हुआ है और इस लास्ट लेक्चर में जो हम लोग टॉपिक डिसकस करने वाले हैं वह है अल्डी हाइट्स और किटोन का पोली पोली मेराइजेशन पर पूरा हम लोग को चाप्टर ही पढ़ना है पोली मेराइजेशन के या पोली मेराइजेशन होता क्या है तो पोली मेराइजेशन एक वहाँ प्रोसेस होता है जिसमें कई सिंपल छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स जो की सेम कंपॉंड के हो सकते हैं या अलग अलग compaund के हो सकते हैं वे अपस में combine करके एक macro molecule का formation करते हैं और वैसे जो macro molecule कि करेंगे उन मोलीक्यूल का जो प्रोपर्टी होता है वह इंडिवीज्वल मालीक्यूल पर डिपेंड ना करके पूरा जो बलक मॉलिक्यूल हे उस पर डिपेंड करता है तो भूत चाहए छोटे-छोटे सिम्पल मॉलिक्यूल आपस में रिपीट मतलब ऐसा नहीं कि जदी एक हजार मॉलिक्यूल जड़ाव है तो एक हजार मॉलिक्यूल अलगला compound का होगा नहीं, वो एक ही compound के 500 molecule repeat करेंगे, फिर अगला compound का 500 molecule repeat करेंगे, ऐसे, तो repeating units होते हैं उसमें, जो simple molecules होते हैं, उनका repeating units होता है, और वे सभी आपस में combine करके एक बड़ा सा molecule बनाते हैं, और वही जो बड़ा सा molecule है, वही जो है decide करता है उस substance के property को, ना कि उसका एक molecule, तो यह process होता है polymerization, और वो जो बड़ा सा molecule बना, वो है polymer, और जो छोड़े-छोड़े molecules से मिल करके वह बनता है, वे छोड़े-छोड़े molecules कराते हैं, monomers, mono का मतब एक मर मने part, तो एक part मतब एक single molecule, monomer, और वैसे-वैसे कई single molecule, monomer आपस में combine कर जाए, तो polymer, poly मतब मेनी, बहुत सारा, तो बहुत सारे molecules का एक combination, polymer, एक molecule क्या बोले, monomer, और जो process है, monomer का polymer में convert होना, this process is called polymerization, ठीक है, अब इसमें से बताए कि polymerization चाप्टर पढ़ोगे, तो उसमें काफी detail में देखोगे, कई तरह का polymerization में एगरा होता है, तो उतना तो अभी हम लोग नहीं जाने वाले हैं, बस अभी deal करेंगे केवल, कार्बोनील कंपॉंट्स के polymerization को, और उसमें सबसे पहले आता है, polymerization of formaldehyde, polymerization of formaldehyde, aldehyde का, अलग-अलग case में इसका अलग polymerization है, ए नमबर, 40% equus solution जो होता है, formaldehyde का, 40% equus solution of formaldehyde, उसे हम कहते हैं, formalin, इसे हम क्या कहते हैं, formally, 40% equus solution of formaldehyde is called, formalin, अब इस formalin को क्या किया जाता है, कि heat किया जाता है, heated to dryness, मतब एक्वस solution है, तब तक heat करते राना है, जब तक कि उसका water का molecule महां से उड़ना जाए, एक्वस form गाई बना हो जाए, तो यहां से बनता है, पैरा-formaldehyde, जो कि एक polymer होगा, तो 40% equus solution of formaldehyde, known as formalin, when heated to dryness, polymerization occurs, एन पैरा-formaldehyde is formed, इस तरह से reaction होता है, कि ऐसे मालो, यह सभी formaldehyde के molecules हुए, ऐसा, यह सभी formaldehyde के molecules हुए, simple सा reaction होना है, bond खुलेगा, खुलेगा तो यह किधर जाएगा, और एक आएगा इधर, फिर इसका एक इधर आएगा, एक जाएगा इधर, फिर एक इधर आएगा, एक जाएगा इधर, तो एक bond अब इधर बनेगा, ऐसे, यह हो गया, CH2O, फिर यहाँ, CH2O, फिर ऐसे ही, CH2O, ऐसे करके, यहाँ, जो यूनिट है, CH2O, इसी जाएगा, रिपीटिंग यूनिट, यही यूनिट, रिपीट करेगा, पूरे पॉलिमर, रिपीटिंग यूनिट, इसका, होल एन, इसी को हम लोग कहते हैं, पैरा, फॉर्मल्डिहाइट, पैरा, फॉर्मल्डिहाइट, जो की, फॉाइट, क्रिस्टलीन सॉलिड है, फॉाइट, क्रिस्टलीन सॉलिड है, विद, फिस्सी ओर्डर, मच्छली के जैसा, इसका स्मिल है, विद फिसी ओर्डर यहां जो एन है वो एन के जगा बोर्ड आये कि 6 से लेकर के 50 तक हो सकता है 6 मॉलिक्यूल से लेकर के 50 तक है तो क्या बोले 40% एक्वास सॉलिशन और फॉर्मल डिहाइड जिसे फॉर्मलीन कहा गया इसे हीट किया जाता है ड्राइनेस तक जब तक की ड्राइना हो जाए मत्ता वाटर मॉलिक्यूल वहां से निकल ला जाए पॉलिमराइजीसन होता है इस तरह से बहुत सारे फॉर्मल डिहाइड के मॉलिक्यूल आपस में जुड़ने लगते हैं कि और इस परे एक लिए फ्रॉण लोक ब Wine खुलेका इस बहुत सारे मॉमलीक्यूल ही पोरे में यही मॉलीक्यू डू खी सब्वायरत देख बहुत 5えー in इसनलों और प्छास तक होता है ती हुआ इसका पहला कर्णिशन ए नंबर इसी में बी नंबर देखें जदी तो इसमें है फॉर्मल डिहाइड का 60% सॉलुसन होता है उसे फॉर्मल डिहाइड सॉलुसन 60% सॉलुसन है is treated with is treated with कंसंट्रेटेड़ H2SO4 तो पोली मेराजेशन करके पोली ऑक्सी मिथाइलीन का पर्फॉर्मेशन होता है एज फॉर्म्ट ऐसे एन फॉरमल्डी हाइड है एज सी एच वो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरी केशिद होगा कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरी केशिद हीट तो ऐसा बनता है CH2 का होल N साथ में H2O और यहां देखो बोड़ा है कि N हमेशा हंड्रेट से अधीखोगा इसी को में करें पोली ऑक्सी मिथाइलीन इस ग्रूप इच काल्ड ऑक्सी मिथाइलीन Oxygen है इसलिए Oxygen और CH2 को तो मिथाइलीन कहते ही है और N बहुँ ज़्यादा होने वाला है और एक तीसरा केश इसमें है C नंबर में कि Formal Dehyde जो कि Gaseous Form में होगा Formal Dehyde गैस ही होता है यहाँ Solution फेज लिया गया इसका तो Formal Dehyde जो कि Gaseous Form में होगा इस Formal Dehyde गैस को किवल क्या करना है कि छोड़ देना है A Stand at Room Temperature जो Gaseous Form का Formal Dehyde है जिस बरतन में है पस उसको छोड़ देना वे सही Room Temperature पर तो Polymerization हो जाएगा यहाँ से और Meta Formal Dehyde का Formation होता है Meta Formal Dehyde उपन में Paraformal Dehyde बना था यहाँ क्या चुछ का Formation होता है Meta Formal Dehyde का कैसे होता है Reaction के देखू H C H Double Point O पर यहाँ हो जाएगा C H H Double Point O पर यहाँ C H H Double Point O तीन मोल इनपॉल पर Formal Dehyde का Room Temperature पर Polymerization होगा E bond आगर के यहाँ जुड़ेगा E यहाँ जुड़ेगा और E जागर के इस Carbon पर है क्या बन जाएगा यहोग यहाँ CH2 यहोग यहाँ O पर यहाँ जुड़ेगा CH2 फिर यहाँ होगया O फिर यहाँ होगया CH2 फिर यहाँ O और फिर ऐसे है This is Meta Formal Dehyde इसी को Trioxy Methylene भी कहेंगे Trioxy Methylene तीन Oxygen है एक, दो, तीन और तीन मिथाईलीन है CH2, CH2, CH2 जले ट्राइ Oxymethylene तो यह तीन केस रहा Formal Dehyde का Polymerization के लिए जो है तीन केस एक और है भी इसमें देखेंगे आप लोग तीन केस में पहला केसन लोग क्या देखें कि Formal Dehyde का 40% एक पर सॉलिशन जिसे Formaline कह रहे है उसका Polymerization से पैरा Formal Dehyde बन रहा था B में 60% सॉलिशन ले करके Concentrated Sulfuric Acid से हिट किये तो Polyoxymethylene बना और C में Formal Dehyde गैस को वैसे ही छोड़ दिया गया रूम टेमपरिचर पे तो मेटा Formal Dehyde बन गया Next जो कि सबसे Important है वह है Phenol के साथ Polymerization Phenol के साथ Polymerization सबसे Important वही है Formation of Bakelite Formation of Bakelite इसमें देखो होता क्या है Phenol का Electrophilic Substitution है Phenol चैप्टर में पढ़े भी होगा इसको Lederer मनना से reaction था वहाँ Formal Dehyde के साथ जब इसका reaction करवाँगे Formal Dehyde Basically यहाँ Formaline है 40% Eqvast Solution देख चुके है अभी इम्रो Acid याब बेस के परजेदस में जब इसका reaction होता है तो Electrophilic Substitution reaction है आईसा Ortho Hydroxy Methyl Phenol बनेगा और साथ ही Para Hydroxy Methyl Phenol बनेगा OH और यहाँ CH2OH Ortho Hydroxy Methyl Hydroxy Methyl Phenol Ortho Hydroxy Methyl Phenol और यह हो गया Para Hydroxy Methyl Phenol यह दोनों बनते हैं अब इसमें से यह जो Ortho Hydroxy Methyl Phenol है जो Ortho Hydroxy Methyl Phenol है CH2OH इसका N-mol लेकर के जब यहां करोगे Polymerization आसा तो N-mol लेकर के Polymerization करने पे क्या होता है कि इस तरह से इसके molecules आपस में जुटते जाते हैं OH CH2 फिर यहां OH CH2 ऐसे ऐसा करके एक Linear Polymer बनता है Linear Polymer बनता है जिसे कहा जाता है Nevolec Linear Polymer Nevolec Paint में इसका इस्तेमाल होता है Used In Paints कैसे हुआ reaction असान सा है देखो Suppose इसका दो molecules लेकर के केबल बता देते है OH E था CH2OH सेम molecules और लोगे OH CH2OH और इधर H तो यहां देखो H2 बार हो जाएगा और जब ही H2 बार हो जाएगा तो डैरिक नहीं जुट जुट जाएगा देखो तो ऐसे ऐसे ईपी OHR इसका है जाएगा तो यह भी जाएगा तो बन जाएगा इसा linear polymer अब जो यह linear polymer बना जिसको हम लोग napolek कह रहे हैं जो कि paint में इस्तमाल होता है अब इसको जब तुम heat करोगे किसके साथ वो जो पारा hydroxy methylphenol था उसके साथ ठीक है यह अब दोनों को एक साथ मिला करके polymerization करोगे तो वहां से crosslinked polymer का formation हो जाता है पहले तो यह बनेगा linear polymer napolek उसके बाद जब आगे देखो कि मान लो इन दोनों को मिला करके दोनों का N-mool लेकर के polymerization करवा रहे हो ऐसा तो एक crosslinked polymer बनता है देहां से देखना है OH CH2 OH CH2 उपर में OH CH2 ऐसे ही फिर यहां पारा से जाकर के जूलेगा CH2 OH यह और तो से CH2 फिर यहां भी CH2 OH हो गया यहां भी CH2 CH2 OH CH2 और यह जो crosslinking हो रहा है देख रहे हो इधर भी जूड़ रहा है इधर भी जूड़ रहा है इसी को अमनों बोलते हैं crosslinked polymer crosslinked polymer और इसे ही कहा जाता है bakelite this is bakelite formaldehyde और phenol का एक crosslinked polymer है जिसका इस्तिमाल किया जाता है बनाने में electrical goods coms, kangha, kanghi वेगरा जो होता है उस सब बनाने में इस्तिमाल किया जाता है पॉलीमर चैप्टर में पुड़ोगे इसका यूजवेगरा जानोगे वहाँ तो समझ गए formaldehyde और phenol का सबसे पहले electrophilic substitution reaction हुआ लेडर मनासे reaction तो इसमें से केवल ortho hydroxy methyl phenol है तो इसका linear polymerization हो करके navolag बनता है और दोनों को एक साथ मिला करके करोगे तो फिर यहां cross linking हो जाता है और इस तरह का product बनता है जिसे हम क्या कहते है 2K light कहते है 2K light के नाम से चलते है तो चारों में से very very important कौन हो गया यही वाला 2K light वाला formaldehyde का जो 4 case बताए उसमें से सबसे important यही है ध्यान रखोगे नेक्स्ट अब आता है polymerization of acetyl dehyde polymerization of acetyl dehyde formaldehyde का 4 case दिखे हम लोग next polymerization of acetyl dehyde इसमें से भी कई cases है सबसे पहला case के concentrated sulfuric acid के presence में room temperature पर acetyl dehyde का polymerization होता है paralleldehyde में in the presence of in the presence of of concentrated sulfuric acid acetyl dehyde acetyl dehyde polymerizes at room temperature 25 degree celsius पर to give paralleldehyde इसमें सो note करने वाला बात है room temperature तो कि अलग temperature पर फिर अलग चीज़ बना लेता है जो देखेंगे अभी हम लोग कैसे बनता है देखोगे this is acetyl dehyde this is acetyl dehyde CH3 CHO this is acetyl dehyde this is acetyl dehyde CHO में किनीज महाँ पढ़ोगे, CS3, CH, O, CH, CS3, O, CH, O, CS3, आसा, अब इसे ही हम कहते हैं, जो कि एक साइक्लिक ट्राइमर है, ट्राइमर मनें तीन मॉलिकुल, तीन पार्ट, दो रहता है तो डाइमर, तीन रहा ट्राइमर, चार रहा टेट्रामर, ऐसे ही बहुत सारा रहा तो पॉलिमर, एक है तो मोनोमर, दो हुआ डाइमर, तीन है ट्राइमर, चार है टेट्रामर, बहुत सारे रहे तो पॉलीमर तो यहां चुक्छी दीख रहा है तीन तो हम लोग इसको ट्राइमर कहेंगे ट्राइमरी जो पॉलीमर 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 तब एक से ज्यादा होना चाहिए बस पॉलीमर पॉथिसका 397 कलीमर बताया जा रहा है और इसका इस्तिमाल किया जाता है रूपमे नींद की दवा जैसे हमने पुछला क्लास में क्लोरी टोन देखे थे जब एसी टोन का रेक्शन हो रहा था क्लोरो फोर्म से वैसे यहां यह भी हाइपनोटिक है वहाँ भी हाइपनोटिक ही था नेक्स्ट केस इसका है कि सेम सिच्वेशन होगा इन दा प्रजेन्स आफ कॉंक H2SO4 एसीटल डिहाइड पोली मिराइजेज एट जीरो डिग्री सेल्सियस टो गीब मेटल डिहाइड जो कि एक टेट्रामर होगा चार मोल यहां इनवर्ब होता है देखोगे CH3 CHO यहां भी इसे चलेगा सौरी ऐसे हो जाएगा CH डबल पॉंड ओ CH3 यहां CH डबल पॉंड ओ CH3 बिसे यहां CH CH3 डबल पॉंड ओ इस तरह चले वही कंसंट्रेट्ट सल्फूरी के सीडिय है बस टेम्प्रेचर का अंतर है 0 डिगरी सेल्सियस है तो यहां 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 इसके पास अज़ जाकर विर उड़ी है क्या बन जाएगा CH3 CHO CH CH3 फिर यहां O CH CH3 O CH CH3 फिर O टेट्रामर चार मोलन के ज़़ाना है एक डो तीन चार टेट्रामर इसको कहते हैं हम लोग इस इस मेटल डिहायट इसका इस्तेमाल एक solid fuel के रूप में किया जाता है, इंदन के रूप में, तो रूत्म आसान तर है, ट्राइमर बना, higher temperature पे, 35 डिगरी पे, तो वा है इपनोटिक है, वही ट्रामर बना, lower temperature, 0 डिगरी Celsius पे, तो क्या काल आया, metal dehyde, जो कि एक solid fuel है, मतब एक दवाई है, तो दूसरा fuel है, नहीं, एक दवाई है, तो दूसरा इसमें क्या है, fuel है, इसका इस्तेमाल है, तो acetaldehyde का दो तरह का polymerization, याद रखोगे, बड़ा important है, कि the polymerization of acetaldehyde, in the presence of concrete, at this temperature, give, option दिये रहेंगे, तो temperature वाला बात ही इसमें important है, और एक last अब इसमें आता है, एक last अब इसमें आता है, polymerization of acetone, aldehyde में दो देख लिए हैं ना हम लोग, polymerization, generally lower member का होता है, तो ketone में जो सबसे छोटा member है, वा acetone है, और वही important है, exam में एवेन एक दो दफा, एक दो दफा पुछा जा चुका है, board का ही final examination में, polymerization of acetone, ऐसा, कैसे होगा भई, acetone का polymerization, तो यहाँ भी है, in the presence of, in the presence of concentrated sulfuric acid, acetone polymerizes, polymerizes, to keep mesitylene, very very important, देखो जब आएसे reaction होता है, तीन मूल, acetone, concentrated sulfuric acid, heat, mesitylene बनेगा, 135 trimethylbenzene को हम लोग कहते है, mesitylene, 135 trimethylbenzene, this is mesitylene, important exam में आया है कही दफा, आयगा तो ऐसे यह लिख करके, कौन के 204 लिख देगा, बस, यह करणवरसा ना सकता है, acetone to mesitylene, तो ऐसे ही बस simple, साब सको कौन के 204 के presence में, हीट कर देना है, अब यहाँ की reaction हो, कैसे रहा है, देख के तो समझ में नहीं यहाँ पर आया है हम लोग को, तो कैसे हो रहा है जला देखो ध्यान से, CS3, C double bond O, CS3 था, तीनों hydrogen को अलग दिखाते हैं, फिर C double bond O, CS3, और एक और CS3 है, जब से यहाँ होगा, CS3, double bond O, और फिर दर भी CS3, तीनों इसी टोन को यहाँ से लिखे हैं बस, concentrated H2SO4, heat कर दो, तो यह देखो, 1H2O यहाँ से बूर, 1H2O यहाँ से बाहर, 1H2O यहाँ से बाहर, 3H2O बाहर होगा, क्या बनेगा भाई देखो, तो यह बन जाना है, CS3, C, इदार यहाँ CH, हैC, CS3, फिर यहाँ CH, यही तो है, अरुएरमेटीक सिस्टम इसे नहीं है, बिंजी नहीं बनेखो ऐसा, यहाँ डब मूट, यहाँ डब मूट, यहाँ डब मूट, CS3 कहां कहां है, तो एक CS3 यहां है, एक CS3 यहाँ है एक CS3 यहाँ है इस इस में सी टाइनी तो यह यह इसमे है अब एक दो कनवर्शन जिसमें गुरूप को इंक्रीज करना हो या डिक्रीज करना हो थोड़ा उसे देख ले हम लोग लोवर मिम्बर को हाईयर मिम्बर में करना हो और हाईयर मिम्बर को लोवर मिम्बर में करना हो कैसे होगा जैसे कनवर्शन दिया हुआ है मान लोग फॉर्मल डिहाइड टू एसिटल डिहाइड एक कारवन से दो कारवन कार्वन डिहाइड बनाना है तो फॉर्मल डियाइड तो जानते ही हो एच सी ओ एच इस फॉर्मल डियाइड एस इटल डियाइड एक कारपन में बढ़ाना है इसको तो पीछे सारा रियाक्शन पढ़ी चुके हैं चैप्टर इंड कर चुका है तो पहले इसको अलकॉल मतलब हो इगनार्ड रियेजिंट से रियाक्शन करवाओ इथर मीडियम फिर हाइडरोलाइसिस करते हैं ऐसे तो यह माइनस प्लस कैसे होता था यहाँ यह अटाइक करता था फिर हाइडरोलाइसिस हो रहा था तो डेरेक बन जाएगा इथेनोल अब इथेनोल से इथेनल बनाना कौनसी बड़ी बात है ऑक्षिडेशन करो डिहेटरोजनेशन करो जो भी करना है करो CH2Cl या फिर कॉपर के साथ डिहेटरोजनेशन दोनों चलेगा और तो यह बन जाएगा एसिटल डिहाइड में CH3CHO इसेटर्णीयंच करते हों पॉट एसिटल डिहाइड एसिटल्डिएड हैं इसेकरमर्म जाएक्षिडेशन चला एनेक्स्ट इसका कि यदी बदलना हो इसेटर्णीयच को किसमें फार्मल डिहाइड है तो कैसे रजभगा तो快ष में शेड़न इसका रियाक्शन अलग होगा नहीं है इस इतल रियाइट फर्स्ट पॉलिस का उक्सिडेशन कर दो पुडासियम डाय क्रोमेट वेगरा के साथ एसिटिक मीडियम है तो बन जाएगा एसिटीक एसिट को बदल दो सिल्वर में सिल्वर कार्बक्सिलीट में कैसे बदलेगा बेस एज़ी वो इसी रियाक्शन करा दो एसिट बेस का रियाक्शन बन जाएगा सिल्वर कार्बक्सिलेट सी वो वो एज़ी लगा दो कॉंसा reaction, हंस्टिकर reaction BR2 CCL4 तो बनेगा CH3BR फिर लगादो Ecos KOH तो बन जाएगा CH3OH और वापस अब इसका dehydrogenation या oxidation करवादो PCC, CH2, CL2 तो H, CHO formaldehyde तो यह है एक example दिया हमने formaldehyde को acetyldehyde में बदलना हो या acetyldehyde को formaldehyde में बदलना हो ऐसे ही कई reaction से जिसको लेकर क्या आप चल सकते हो, acetyldehyde से propanol बनाना हो तो यही चलेगा propanol से वापस acetyldehyde बनाना हो तो यही चलेगा मैंने reagent को समझना था कि reagent कैसे इसमें आगे बढ़ेगा और reaction को proceed करना है कि first of all aldehyde को लोग alcohol में बदल लेंगे alcohol का उक्षिण से aldehyde है असान है lower to higher higher to lower बना में दिक्कत है कि यहाँ पहले इसको acetyl में बदलना होगा फिर उसका salt बनाना होगा फिर वहाँ से decarboxylation type का reaction होगा है उसके बाद alcohol फिर से बनेगा lower member का और फिर अडिया है मतलब दोनों में चाहे lower से higher बनाना हो चाहे higher से lower दोनों में intermediate alcohol है देख रहे हो lower to higher जा रहे है तो alcohol higher to lower आ रहे है फिर भी बीच में क्या बन रहा है alcohol तो यह intermediate member हुआ इसके बगार नहीं होगा इसको ले करके चलना है ऐसा इसी तरह से कोई chemical test आ जाए मान लो कोई chemical test आ जाए कि how will you distinguish formaldehyde and acetyldehyde ऐसा formaldehyde versus acetyldehyde कैसे अंतर करोगे chemical दिया हुआ है जोनों कैसे हम लो distinguish करेंगे तो बड़ा सिंपल सा काम करोगे भई आइडो form test को लगा देना है हलाके कई वैसे reaction है जो formaldehyde करता है acetyldehyde नहीं acetyldehyde करता है तो formaldehyde नहीं लेकिन चुकि प्रैक्टिकली सोचना इसको तो प्रैक्टिकली जो चीज भीजवलाई जो उसे हम यूज करते हैं अब इसका लोड करने से नहीं होगा तो पता ही क्या चलेगा हो रहा है कि नहीं हो रहा है एक्षन करवागे तो आइडो form test में पता चलता है ये लोग प्रिशिपिटेट के वज़ा से तो इसमें मुख देख चुक है कि जदी यह सिटल डिहाइड है और इसका रियाक्शन करवाते हूँ आइडो फॉर्म से 324 एनियोह हीट पीछे डिटेल में हेलो फॉर्म रेक्षन पता चुका है तो यहां से आइडो फॉर्म प्लस फालतो फालतो कार्बॉक्सिलेट शॉल्ट तो एनियो वगरा सब निकलता है तो यह जो आइडो फॉर्म बन रहा है दिस इस यहलो प्रिसिपिटेट यहलो पीपीटी बनता है लेकिन वही आप फॉर्मल डिहाइड का करवाओगे तो रियाक्शन ही नहीं होगा फॉर्मल डिहाइड का करवाओगे आयोडीन से फोर एनियो वह नो रियाक्शन आसे तो दो केमिकल दिये हुए हैं दोनों केमिकल को थोड़ थोड़ ले ले लेना है उसके बाद उसमें आयोडीन मिला देना है बेस मिला देना स्ट्रॉंगली हीट करना है जिसमें यहलो प्रिसिपिटेट आया मतब आइडो फॉर्म बना मतब आइडो फॉर्म प्रियाक्शन नहीं किया मतब आइडोफॉर्म बियाक्शन वही देता है जिसमें आलफा पॉजिशन पे मतब सदी कार्बोनील है तो इस रहा गृप होना चाहिए था ना ऐसा CS3 CO type का group मतलब alpha पे CS3 group होना चाहिए था तो उसके लिए ही test है तो ऐसे करके कई questions इसमें बनेंगे जब हम लोग exercise करेंगे न इस chapter के लिए NCRT book से तो exercise में ऐसे कई questions दिये होगे है उस question को करेंगे तो पुरा chapter मानो revision सा हो जाएगा तो फिर दिकत नहीं होगा लेकिन उसके पहले हम लोग carboxylic acid समाप्त करेंगे तो आज यहाँ aldehyde की टोन पूरी तरह से समाप्त होता है next lecture से हम लोग continue करेंगे carboxylic acid जो इसी unit का पार्ट है लेकिन chapter अलग है धन्यवादत